परिचाए इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे प्रकाश की व्याख्या करना प्रकाश परावर्तन के नेमों की व्याख्या करना नियमित और विसरिक परावर्तन की व्याख्या करना विभिन तरहा के प्रतिविंबों की बनावट पर चर्चा करना प्रकाश क्या है? आप कई तरह की चीजों को देखते हैं. इस कमरे में ही आप कुर्सी देखते हैं. मेज और मेज पर रखे गुलदान को भी देख सकते हैं. ये चीजें हमें तब दिखाई देती हैं जब उस वस्तु से प्रकाश परिवर्तित होकर हमारी आँखों पर पड़ता है. यह दो तरह से होता है. या तो वस्तु से स्वयम प्रकाश निकलता है या वस्तु पर किसी दूसरे माध्यम से प्रकाश पड़ता है. इस इस्तिति में प्रकाश परवर्तित होकर हमारी आँखों तक आता है। इस प्रकार जब पूरी तरहा से अंधिरा रहता है तब प्रकाश की अनुपस्तिती में हम कुछ भी नहीं देख सकते। क्या आप जानते हैं कि प्रकाश भी ध्रवनी की तरहा उर्जा का एक माध्यम है लेकिन इससे अलग है। यही कारण है कि सूरे से निकलने वाला प्रकाश हमारे ग्रह पृत्वी तक पहुँच सकता है। अगर हम प्रकाश के सुरोत के सामने किसी अपार दर्शी वस्तु को रखें तो प्रकाश का रास्ता विचलित हो जाएगा। इस प्रकाश से अपारदर्शी वस्तु के पीछे छाया बन जाती है। इससे यह साबित होता है कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है। इसके अलावा हम इसे अपारदर्शी माध्यम से भी देख सकते हैं। परावर्तन का नियम प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है। जैसे हम किसी गेंद को दीवार पर मारते हैं और गेंद उचल कर वापस आजाती है। ठीक वैसे ही प्रकाश को किसी वस्तु पर गमन कराया जाता है तो वो छितरा कर वापस आजाता है। पर सबसे महदपूर बात ये है कि जिस कोण से प्रकाश किसी वस्तु पर आपतित होता है, ठीक उसी कोण से वस्तु प्रकाश को परवर्तित करती है। आईए हम इस बात को विस्तार से जाने। पत पर अवस्तित रहता है। अधिक जानकारी के लिए क्लिक करें। नेमित और विसरित परिवर्तन दरपन जैसी समतल सतह से निकलने वाले परवर्तन को नेमित परवर्तन कहते हैं। पानी की सतह से निकलने वाली परवर्तन या बेहत चमकिली सतह से निकलने वाले परवर्तन भी नियमित परवर्तन के उधारन है। प्रकाश का नियमित परवर्तन ही प्रतिविम्ब बनाता है। विसरित परवर्तन तब होता है जब प्रकाश की किरण किसी लकडी या दीवार की सतह पर आपतित होती है। यह सतह समतल या चमकिली नहीं होती। इस सिति में प्रतिविम्ब नहीं बनता। ऐसी सिति में सतह के विभिन भाग, विभिन दिशाओं में आपतित किरण से परवर्तित होते हैं। हम ज्यादातर वस्तूओं को अपनी आँख से देखते हैं, ये हम तब देखते हैं जब इनकी सता से विश्रित परावर्तन होता है। कितने सारे प्रतिबिंबों को प्राप्त कर सकते हैं? दो समतल दरपण लें, इसे एक दूसरे के साथ दाही कौन पर वेवस्थित करें, जिसमें इनका किनारा मिल सके। इन दरपणों के बीच में एक मुम्बत्ति रखें, अब आप कितने प्रतिबिंबों को देख रहे हैं? आपको हैरानी होगी कि आप इन दो दरपणों में तीन प्रतिबिम्ब देख रहे हैं। दरपण में बने इन प्रतिबिम्बों को देख कर हमें हैरानी होती है। आगे भी हम ऐसे ही हैरत भरे प्रतिबिम्बों को देखेंगे। केलिडोस्कोप केलिडोस्कोप क्या है? केलिडोस्कोप एक नली होती है, जिसमें दरपन और रंगीन काँच के टुकडे या पत्थर के टुकडे होते हैं, जो खुपसूरत पैटर्न बनाते हैं. एक दरपन के रूप में, जब आप इसे एक छोड से देखेंगे, तो पाएंगे कि प्रकाश दूसरे छोड से प्रवेश करता है, और रंगों का खुपसूरत समा बांध देता है. ऐसा इसलिए होता है, क्यूंकि जब नली खुमती है, तो दरपन से परवर्तन दूर हो जाता है. आईए, हम इस क्रिया कलाप को करके कैलिडोस को बनाएं. तीन सम्तल दरपन के टुकडे लें, और प्रिज्म बनाने में हमारा साथ दें. इसे एक गोल कार्ड बोर्ट नली में सेट करें. नली के कार्ड बोर्ट का एक छोर बंध होना चाहिए. अब इस कार्ड बोर्ट के बीचो बीच एक छेत करें, जिसमें हम देख सकें. कार्ड बोट के अंदर पारधर्शी प्लास्टिक के टुकडे को चिपका दें दूसरे छोर पर गोल समतल कांच की प्लेट को लगा दें इस कांच की प्लेट में छोटे छोटे रंगीन कांच डाल दें और शीशे की प्लेट से नली के छोर को बंद कर दें आप छेद में प्रकाशित बिंब को कार्ड बोर्ड के छेद से देखने के लिए कैलिडोस्कोप को घुमाएं। आपको नली में कई खुपसूरत तरह के नजारे देखने को मिलेंगे। प्रकाश का प्राकिर्डन पारिश होने के बाद हम आकाश में क्या प्रेक्षन करते हैं? जी हाँ, हम आकाश में कई रंगों वाला खुबसूरत इंद्रधनुश देखते हैं, लेकिन यह विभिन रंग कहां से आते हैं? हम जानते हैं कि सूर के प्रकाश को सफेद रंग में वो लेखित किया जाता है। जब हम इस प्रकाश को काच के प्रिज्म से गुजारते हैं, तो यह सात रंगों में विभाजित हो जाता है। इसका मतलब यही हुआ कि सफेद प्रकाश की किरण अपने संगठन रंग से अलग हो जाती है। इन रंगों का समुहू सफेद प्रकाश के पैक्टरम को प्रदशित करता है। इस प्रकार सफेद प्रकाश के अपने संगठन रंगों से अलग होने की घटना को प्रकाश का प्रकीडन कहते हैं। आईए, अब हम इंद्रधनुष पर आते हैं। उप्रोक्त आधार पर हम कह सकते हैं कि सफेद प्रकाश का प्राकिर्णन बारिश की बूंदों से होकर गुजरता है, तो इंद्र धनुष बनता है। इन रंगों को हम निम्न क्रम में देख सकते हैं। बैगनी, गहरा नीला, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। इसे अंग्रेजी में वाइब क्योर भी कहते हैं। सारांज आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेब में दोहराएं। प्रकाश उर्जा का एक रूप है, जिसके बांध्यम से हम चारों और की चीज़े देखते हैं। क्योंकि इसके माध्यम से प्रकाश परावर्तित होता है। प्रकाश सरल लेखा में गमन करता है। जब किसी दरपन पर प्रकाश की किरण परती है, तो वह प्रकाश के पत को मोड़ देती है। परावर्तन के दूनियम है। आपतन कोण हमेशा परावर्तन कोण के बराबर होते हैं। अर्थात कोण आई बराबर होता है कोण आर के। आपतित किरण परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदू पर अभिलंब एक ही तल में होते हैं। दर्पन की तरह सम्दल चीजों से निकले परावर्तन को नियमित परावर्तन कहते हैं। दीवार की तरह खुदरी चीजों से होने वाले परावर्तन को विसरित परावर्तन कहते हैं। कैलिडोस्कोप एक नली है जिसमें दर्पन और रंगीन काच के टुकडे होते हैं। दूसरे छोड से प्रकाश अंदर आता है, तब इसमें घूमते हुए परावर्तन के करण रंगों का खुबसूरत पैटरन बनता है, जिसका नजारा अध्भुत होता है, अपने संगटक रंगों से सफेद प्रकाश का अलग होना प्रकाश का प्रकीनन कहलाता है.